नमस्कार, मैं samat k mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming. filmmaking के लिए confidence कैसे लाएं, यही आज का मुख्य विषय है। देखिए, अक्सर क्या होता है कि आप फिल्म बनाने के लिए सोचते तो जरूर हैं, काफी दिनों से सोच रहे हैं, हो सकता है कई बार तो बचपन से ही इच्छा होती है, लेकिन confidence नहीं आ पाता है। कई बार ऐसा होता है कि आप filmmaking के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, आपने ट्रेनिंग भी लिया है, आप रेडी भी हैं, ऑनलाइन कोर्स किए हैं या कुछ भी किए हैं, लेकिन confidence नहीं आ पाता है कि फिल्म को मैं कैसे प्रॉपर वे में बना लूं। चाहे वो प्रोड्यूस करना हो, डायरेक्ट करना हो या कंप्लीट filmmaking करना हो, confidence की जो कमी आती है उसे कैसे दूर करें, उसके लिए तीन बातें मैं आपको बताऊंगा। इन तीन पॉइंट्स पर अगर आप ध्यान दें तो हंड्रेड परसेंट जानिए कि आपके अंदर एक ऐसा गजब का confidence आ जाएगा कि किसी भी तरह के फिल्म को बनाने के लिए यानी शुरू करने के लिए आप तैयार हो जाएंगे और आपके अंदर वो confidence रहेगा कि आप एक बेहतर फिल्म बनाएंगे। पहला, watch movies and films in a creative way. आप कोई भी मूवी देखते हैं, सिनेमा देखते हैं, फिल्म देखते हैं तो उसे मनोरंजन के लिए देखते हैं। क्या करते हैं, टीवी ऑन कर लेते हैं, मोबाइल में देख लेते हैं या सिनेमा हॉल में जाके देखते हैं। तो वो देखना नहीं, क्रिएटिव वे में देखने का मतलब होता है कि जब आप फिल्म का कोई एक सीन देखिए, आप पूरी फिल्म नहीं, आप यूट्यूब ऑन कर लीजिए, कोई भी फिल्म का सीन स्टार्ट कर लीजिए, आप बेस्ट सीन ऑफ कोई फिल्म जो आपका मनपसंद फिल्म हो उसका बेस्ट सीन ऑन कर लीजिए, उसके बाद उसकी ऑडियो को बंद कर दीजिए, सिर्फ विजुअल को देखिए और देख करके उसके अंदर खोजिए कि कहाँ कहाँ कमी है, क्या क्या दिक्कतें आ रही है, अच्छा लाइट कैसे किया गया, अच्छा ड्रेस क्या पहना गया, बैकग्राउंड क्या है, कहीं पर सॉफ्ट फोकस तो नहीं हो रहा है, एक्टर्स का जो डायलॉग डिलीवरी है उसका एक्शन कैसा आ रहा है। देखिए, आपको सुनाई तो नहीं दे रहा है उनका डायलॉग क्योंकि आपने म्यूट किया हुआ है, लेकिन बात करने का तरीका, जो बॉडी लैंग्वेज है, जो लिप मूवमेंट है, वो कितना खुल रहा है, इन चीजों पर आप ध्यान दीजिए। तो आप देखेंगे स्टार्टिंग में तो बोरिंग लगेगा, लेकिन बाद में आपको लगेगा कि आप सिर्फ देखकर समझ रहे हैं। और जिसकी फिल्में आपको सिर्फ देखकर पूरी बात समझ में आ रही है, यानी उसका story telling, visually story telling बहुत ही साउंड है। तो आपको लग जाएगा कि जब आप फिल्म बनाएंगे तो इन बातों पर जरूर ध्यान देंगे। नेक्स्ट काम क्या करिए, वीडियो को ना देखिए, सिर्फ ऑडियो को सुनिए। यानी आपने यूट्यूब पर या कहीं पर भी वीडियो चालू कर दीजिए, अब आप आंख बंद कर लीजिए, केवल उसके ऑडियो को सुनिए।
कहाँ लिखा है जमीन आपका है? आपका है तो कागज दिखाइए।
My Lords, Irula आदिवासियों को उनके गांव में भी रहने नहीं देते। कई सालों पहले जिनकी तीरंदाजी की वाहवाही होती थी उन्हें कोई नहीं पूछता। सरकार भी उनके साथ अनाथों की तरह सुलूक करती है।
तो आपको कई चीजें नई समझ में आएगी। जो ऑडियो विजुअल एक साथ देख करके नहीं समझ में आता है, उसे जब आप अलग-अलग सेपरेटली देखते हैं या सुनते हैं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। और इस तरह से आप फिल्म की उन गहराइयों को समझ पाएंगे जो आपको एक अलग confidence देगा कि यस, हमको अगर ऑडियो का काम करना है तो इस तरह से करना है, वीडियो का काम करना है, जो भी विजुअल में आपको स्टोरी टेलिंग करना है तो इस तरह से करना है, लाइटिंग ऐसे करना है, हमको जो मूवमेंट देना है ऐसे देना है। तो ये आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और उसके बाद आता है second point, learn film making in practical. चाहे आप ऑनलाइन कोर्स किए हों या कहीं पर जाकर के सीखे हों, लेकिन तब तक आपको पूरी तरह से confidence नहीं आएगा जब आप खुद उसे करके नहीं देखते हैं, यानी सीखते नहीं हैं। इसके लिए हमारे यहाँ पर सेवन डेज का workshop चलता है, filmmaking का workshop इस बार भी हुआ। पहले मैं उसकी झलकी कुछ दिखा देता हूँ ताकि आपके अंदर अभी से ही कुछ confidence आ जाए, या आपने कुछ पढ़ा हुआ है, समझा हुआ है और आप चाहते हैं कि वो चीज़ हम प्रैक्टिकली करके देखें, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करना होगा। और ये हमारे यहाँ रेड और एरी कैमरे पर बताया जाता है, साथ में एडिटिंग कराया जाता है, स्क्रिप्ट राइटिंग एंड डायरेक्शन की ट्रेनिंग दी जाती है और पूरी की पूरी एक फिल्म, शॉर्ट फिल्म आपसे बनवाई जाती है उस तरह से जैसे एक प्रोफेशनल फिल्म तैयार की जाती है, या एक एड फिल्म बनवाई जाती है साथ में, ताकि आप एक प्रोफेशनल कॉर्पोरेट लेवल का कुछ काम कर सके, यानी कमर्शियल काम कर सके जिसमें तुरंत का तुरंत आपको पैसे मिले काम करने के। और साथ ही filmmaking business को बेहतरीन ढंग से बेसिक से एडवांस लेवल तक बताया जाता है और सिखाया जाता है। चलिए देखते हैं इस बार के workshop की कुछ झलकियां।
I come to join Digifilming to meet Mister Samar Mukherjee.
Samar Mukherjee sir एक ऐसा व्यक्तित्व है जो बहुत फ्रेंडली, पोलाइट और मिलनसार स्वभाव के हैं। उन्होंने जो मार्गदर्शन किया है, उन्होंने अपने पूरे जीवन का अनुभव हमसे शेयर किया है।
मेरे को यहाँ पे आकर के वो अनुभव मिला है जो मैं अपने राजस्थान अजमेर के अंदर अगर कुछ काम करना चाहूँ तो मैं वो कर सकता हूँ। यही है ना कि जब तक आप सीखोगे नहीं जब तक तो आपको कुछ पता नहीं लगेगा।
फिल्म बनाने के क्रम में आप स्टोरी लिख सकते हैं, एक्टिंग कर सकते हैं, लेकिन फिल्म बना नहीं सकते जब तक कि आपको फिजिक्स, लाइट, लेंस और कैमरे की जानकारी नहीं है।
ये सात दिन की workshop अटेंड करने के लिए जो filmmaking की है, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और सारे के सारे दिन भर देर शाम तक हम प्रैक्टिकल्स ही करते हैं और थियोरेटिकली जितना हमें प्रॉम्प्ट किया जाता है एक घंटे में, तो उसका तीन चार पाँच घंटे लगातार उसको प्रैक्टिकली किया जाता है।
रेड और एरी जैसे कैमरे जिनकी कीमत लगभग एक एक करोड़ के आसपास होती है लेंस सहित, तो उन कैमरों से हमें शूटिंग करवाई गई, कैमरे चलाना सिखाया गया।
इस कोर्स ने मुझे आकर्षित क्यों किया? केवल सात दिन की वर्कशॉप में film making, direction, script writing, camera, lighting की नॉलेज, एडिटिंग की नॉलेज और साथ में सबसे बड़ी बात मार्केटिंग की नॉलेज।
इस फील्ड में करियर के बारे में मैंने कुछ सोचा नहीं था, मगर मुझे मुंबई आने के बाद ऐसा लग रहा है कि इस फील्ड में करियर बहुत अच्छा है।
मैंने लाइटिंग के बारे में सीखा, कैमरे के बारे में देखा और कैमरा कैसे ऑपरेटर करता है, जो भी चीज़ है यहाँ पे सब हर चीज़ मैंने सीखी है।
हमने कल्पना नहीं किया था कि ये वर्कशॉप के दो दिनों में मुझे इतनी चीज़ देखने की ही नहीं, उस पर प्रैक्टिस करने का मौका मिला। हमारे कुछ विद्यार्थी हैं जिन्होंने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट से, इवन एफ टी आई से किया, कहते हैं सर पाँच साल लग जाते हैं एरी और रेड को टच करने में, और यहाँ तो टच क्या, हम लोग तो उस पर शूट करवाते।
मैंने यहाँ पर स्क्रिप्ट कैसे लिखी जाती है, ब्लॉकिंग कैसे की जाती है और कैमरा जो कि बहुत बड़े लेवल का कैमरा है एरी और रेड, उस पर हम मैंने काफ़ी हैंड्स ऑन किए, उसको देखा, उसको सीखा। समर सर ने बहुत ही सरल ढंग से इन दोनों कैमरों के बारे में हम लोगों को और हमें बता दिया।
वैसे तो हमको लगता था कि यहाँ पर हमको क्या सीखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा लगता है कि हमने जो भी फीस दी थी वो पैसा वसूल रहा है।
जो चीज़ हमें सपने जैसी लगा करती थी वो चीज़ आज हमें साकार होती हुई नज़र आ रही है।
कोई आदमी अगर जिसने फिल्म के बारे में कुछ भी नहीं जाना होगा, इनके पास वर्कशॉप करने आए तो वो एकदम इस वर्कशॉप से ही इतना तैयार होके जाएगा कि वो अपनी कोई भी फिल्म शूट कर सकता है और किसी भी तरह की प्रोफेशनल फिल्म और अच्छी तरह से क्रू को हैंडल कर सकता है।
जो सपना देखते हैं कि मेरे को इस फिल्म इंडस्ट्री में कुछ करना है, भले कलाकार हो, चाहे डायरेक्शन हो, चाहे प्रोड्यूसर हो या प्रोडक्शन हो, कुछ भी हो, यहाँ एक बार समर के मुखर्जी के सर के पास में आकर के सीखे, क्लास लें और इससे बेहतर आपको कहीं नहीं मिलेगा।
समर जी ने हम सब लोगों को केवल filmmaking की ट्रेनिंग नहीं ही दी, हम लोगों को नए व्यक्तित्व निर्माण का भी बताया और अब आर्थिक दृष्टि से हम कैसे मजबूत हो, अपने अपने जगहों पे जाके हम उनके माध्यम से उनकी फ्रेंचाइजी लेके अपने आप को कैसे कर सकते हैं। इतनी बड़ी सोच, ये तो it's social commitment है। वो केवल फिल्म सिखा नहीं रहे हैं बल्कि वो सामाजिक दायित्व का निर्वहन कर रहे हैं। ये सोच के किस माध्यम से लोग कैसे आर्थिक रूप से संपन्न हो सकते हैं। Hats off.
हम लोगों ने सबने मिलकर यहाँ पे एक शॉर्ट फिल्म बनाई और उस शॉर्ट फिल्म में हम सबके विचार देखे गए।
हमारा जो फिल्म है, हम लोगों ने नाम फाइनली क्या रखा इसका, माई वैलेंटाइन या दूसरा हैप्पी वैलेंटाइन।
सबकी कहानियों में से मेरी कहानी भी सेलेक्ट हुई, उसी के ऊपर ये शॉर्ट फिल्म भी बनी है।
पहली बात तो स्टोरी लाजवाब है, ये अल्टीमेट जिसे कहना चाहिए।
थिएटर के बैकग्राउंड के एक्टर के लिए यही चैलेंज होता है, जब माइक्रोफोन यहाँ लगा होता है तो उसी भाव में एंटर होना, वहाँ तक पहुँचना, और ये एक अलग से वर्कशॉप हुई इस बार भी, और ये कोशिश करता हूँ मैं जब भी काम करता हूँ, और अच्छा लगा पूरी फिल्म में काम करके।
और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सेवन डेज की वर्कशॉप जो Digifilming दे रही है, जो Digifilming करवा रही है और जो Digifilming सिखा रही है हम सब लोगों को, ये असंभव है।
और अब बारी है तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, और वो है मेक your own film. आप अपनी फिल्म खुद बनाएं, दूसरे को ना दें, खुद बनाएं। वो क्या है, जरूरी नहीं है कि आप मूवी, बड़ी मूवी बनाएं, सिनेमा बनाएं, आप एक शॉर्ट फिल्म ही क्यों ना बनाएं, लेकिन खुद बनाएं। खुद बनाने का मतलब होता है, जरूरी नहीं है कि हर डिपार्टमेंट में आप हो। आप हो सकता है कैमरा अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, एक अच्छा कैमरामैन को हायर करें। आप हो सकता है प्रोजेक्ट को सही ढंग से तैयार नहीं कर पा रहे हैं, लिख नहीं पा रहे हैं, या आपके दिमाग में जो चीज़ है उसको प्रॉपर डायलॉग या स्क्रीन प्ले से सजा नहीं पा रहे, उसके लिए प्रोफेशनल्स को हायर करें। जितना भी बजट हो, छोटे से छोटे बजट में भी आप खुद के लिए एक फिल्म बना सकते हैं। और जब ये काम करेंगे ना, तो सबसे बेहतरीन एक्सपीरियंस मिलेगा। उसमें कई गलतियां आप करेंगे, वो गलतियों में जो आपका पैसा व्यय होता है यानी खर्च होता है, उसे आप खर्च या बेकार गया ऐसा मत समझिए, ये समझिए कि फिल्म इंडस्ट्री में घुसने का आपने एक फीस अदा की और खुद बनाइए। अच्छा, हमारे यहाँ तो ये ऐसा भी व्यवस्था है कि अगर आप कोई फिल्म बनाने के लिए सोच रहे हैं अच्छे बजट पर, या प्रोड्यूस करना सो, सोच रहे हैं, या डायरेक्ट करना सोच रहे हैं, या किसी भी तरह से, तो इनिशियल स्टेज से लेकर यानी स्क्रीन प्ले स्क्रिप्ट से लेकर के एग्जीक्यूशन तक, यानी कंप्लीट बनाकर रिलीज करने तक का जो कंसल्टेंसी है वो भी हमारे पास है। साथ ही कुछ चीज़ अगर आप पूछ रहे हैं, चाहे आप हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स हों, वर्कशॉप्स के या ऑनलाइन के हों या ना हो, अगर आप हमसे कुछ भी पूछते हैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में सही, या हमारे यहाँ पर जो बोर्ड लाइन के नंबर है वहाँ पर, तो निश्चित तौर पर आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। लेकिन अगर आप प्रोफेशनल वे में कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इस नंबर पर, बोर्ड लाइन के नंबर पर आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं और हम आपको टाइम देंगे। आप वर्चुअली हमसे ऑनलाइन भी बात कर सकते हैं या हमारे ऑफिस में आकर के अलग से टाइम लेकर के अपने फिल्म या अपने प्रोजेक्ट के बारे में बात कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा, ये तीन पॉइंट्स अगर आप ध्यान रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट जानिए कि आपके अंदर गजब की confidence आ जाएगी फिल्म बनाने की। नमस्कार।